ओके बच्चा बाटी वीवेट दूइंग अर्टिग्नोमेट्रियों टेग्नोमेट्रिय में हम इंट्रड़क्टी लेवल पर थे तो वी विल दू मूर और सवाल आउट यह जो इंगलो पिए प्यू राइट अंगल आपका बैसा आप वो पिए क्या तो इन ट्रांगिल ट्रांगल्ड एड़ए या पशाल करा में राइं ऑंगल ओव फ्यूल हो फै कि भाई इस बच्ति है 17 सेंटी Jupiter टेंक है तो यहां पे ओपी की वैल्यू है भाइसाब 7 cm टेक है अड और Q-O P इसकी वैल्यू है 1 cm O Q-O P इसकी वैल्यू दियो है 1 cm determine the values of sine q and cost q यहां पर आपको यह वाला एंगल लेना है तो जैसे आपने sine q को consider किया तो आपिसली यह वाला क्या हो जाएगा perpendicular यह होगा आपका hypotenuse और यह हो जाएगा आपका बेस क्लियर है और भी क्लियर निस वान पीपलम चलिए बस आप कैसे करना बताइए फटाफट तो यहां पे अगर आप देखो कि यह है आपका सेवन सेंटीमेटर यह आपका हाइप आपका बाइसा तो पहला पाइथा करता स्थेरम क्योंकि आपको दो साइड यहां पर नहीं मालूम है यह नौट अवेर अफू साइड तो इसका आपका पर पर पेंडिकुलर और यह वाला हो जाएगा आपका बेस हमेशा याद दखना जो भी आंगल आपको कंसिडर करना है या जिस आंगल की ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूस निकाल ली है उसके ऑपोजिट साइड को आप पर पेंडिकुलर लेंगे तो आपका बाइसाब यहां पर क्या अप्लाई करेंगे बाई पाइठागरस ठीरम ठीक है पाइठागरस ठ को मालू में न वैसा पैदा होते ही अपने फड़ लिया था ओस्फिन से नकले भीले नहीं एथे तभी आपने फडीर ओड लिया तर्टिक औरफ्य वं गया वाइचा के लो थे रोपला कियो हम स्कुर्ण मतलировать कैस्ट ताल को का तो क्यों drei इसवाइन में ग्रस्ट फ किना मा टां तरी इस नौत जो टोटर देकिन यह, बाइस वाइस एधर डंच, К Coast algorith ब्हुर्ण OF आबर, ठेक है, a square minus b square क्या होता है, a minus b into a plus b, ठेक है, a square minus b square is a minus b into a plus b, तो यहाँ पर कर लो, इसका value कितना हो जाएगा, oq minus qp into oq plus qp is equal to 49, ठेक है, oq minus, यहाँ पर, चलिए pq लिख लेते हैं, भई सार, कोई दिक्कत नहीं है, qp लिखो या pq लिखो, it's one and the same thing, इदर सब जेगे पर भाइस, आप pq लिखो, पीक्यू, इदर भी pq लिखो डाल देते हैं, तकि confusion ना हो, pq, यह होगा आपका pq, this will be pq का square, pq, और यह होगा आपका pq, एक ही बात है, ठेक है, ठेक है, तो यहाँ पर इसकी value डाल सकते हैं, अपन, कितनी है, 1 into oq plus pq is equal to 49, तो oq plus pq की value कितनी होगे, 49, है कि नहीं, ठेक है, अभी आप ही है, आपको देखा वो q minus pq की value डियो यह, तो इंदो नो क्या कर लो भाइसाब, यह होगा आपका oq plus pq is equal to 49, यह होगा आपका equation number 1, यह होगा आपका equation number 2, इनको भाइसाब कर लो add, adding, तो adding में क्या हो जाएगा भा oq की value कितनी हो गई, भाइसाब, 50 by 2 centimeter, that is 25 centimeter, सिधा shortcut तरीका बता रहा हूँ आपको, वह रना ज्यादा करके salt examples of books में तो दिये हुए है, वो भाइसाब आपका लंबा चौड़ा आपका quadratic equations में जाता है, तेक है, बट इससे आप फटक से निकाल सकने है, तो oq की value कितनी हो तो आपका भाइसाब यहाँ पर oq का value निकल आया है, 25 plus pq is equal to 49, सो pq की value कितनी हो जाएगी, 49 minus 25, 9 से 5 गया 4, 4 से 2 गया 2, तो pq की value कितनी हो गई भाइसाब, 24 centimeter, ठेक है, pq की value हो गई 24 centimeter, ठेक है, this is basically 24 centimeter, are we clear on this one, यह हो गया, आपका 25 centimeter, clear, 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 बचाबादी, ठेक है, 25, 24 और 7, तो यह वाला value कितना हो गया, 25, यह हो गया भाइसाब 7, और यह हो गया आपका 24, ठेक है, okay, determine the values, अभी sin q की value कितनी हो जाएगी, sine q, that is perpendicular upon hypotenuse, ठेक है, perpendicular upon hypotenuse, तो यह perpendicular कितना है, op upon hypotenuse, oq, तो perpendicular कितना है, 7 by 25, ठेक है, इसी तरह से भाइसाब, आपका cos q क्या हो जाएगा, base upon hypotenuse, ठेक है, तो base की value कितनी हो गयी भाइसाब, आपकी, p q upon hypotenuse, that is oq, तो p q की value 24 upon 25, clear, are we clear, ठेक है, डन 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 डन, clear है भाइसाब, ओके, ओके, चलिए बाइसाब, solution देख लेते हैं, यहाँ पे, तो यहाँ पे आपने, यह यह लंबा है, मेरे ख्याल से, यह मेरे सुजाब से भाइसाब, इस process में मच जाएए, ठेक है, तो आपका पाइसाब करेंगे, तो यह 7 स्क्वार, तो आपका बाइसाब लंबा चलेगा यह, 1 प्लस 2 x, ठेक है, इस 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 इवाली 24 आई, चलिए इसमें आ गया है, जल्दी, लेकिन जनरली आपका अगर यह x square cancel नहीं हो ता तो लंबाग जनता ता, ठेक है, ओके, तो आपका पाइसाब हो गया, 24 plus 1, there is 25, why same values आई है, ठेक है, ठेक है, यह हो गया 24, 25, now we can calculate, sin q will be equal to 7 by 25, or cos q will be equal to 24 by 25, are we clear on this one people, हम, समझ में आठम, तेक है, ठेक है, ठेक है, ठेक है, ठेक है, ठेक है,। कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो ? State where the following a two or false justifies your answer, the value of tan a is always less than one. Tyne A किसी भी triangle में Tyne A की value क्या होगी Perpendicular upon base समझाओ यहाँ पर यह आपका है यह आपका बैस A, B, C कुछ भी हो सकता है तो तब से हसे जा रहा है Time Pass करना गर पर बटा करना बाई Tyne A की value क्या हो जाएगी तो टैन एकी वैल्यू पर्पेंडिकुलर भाइबेस यहां पर कितना हो गया वैसा B C भाइबी समझ में आरा है वैसा B C भाइबी क्या यह less than one होगा less than one कब होगा जब भाइब साब आपका बीसी किस से less हो एबी से less हो लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि 20 20 जपी से ज़्यादा हो और 20 182 यहां पर क्या हो जाएगा 10 इस थी लीट में जैनल नहीं हो सकती कै कि यह बता सकते हैं क्यों क्योंकि साइने की वैल्य होगी जबेंदी कुलर अपन हाई-पॉटनीज परपेंडिकुलर कितना है बोलो बी-सी और यह गया एसी हमेशा किसी भी राइट अंगल ट्राइंगल में हाई-पॉटनीज की वैल्यू दोनों भी साइट से जाधा ही होगी भाई-पाइथा करस्थीरम के साब से कर आप देखोगे तो इन एनी राइट अं है मतलब आप अगर समल यह ट्राइंगल aE bc है एक आपका by default BC से ज्याधा होगा और एक आप्का by default नब कर सische का स्वाइर सब यह उससे ज्यादा ही होगा कौन हमेशा ज्यादा होगा ऑगर वाई-समद के स्व्याद तो आद होग początku Meinung क्या होगी वाई-सफैर की वैल्य की वैल्यू ज्यादा बनो ऐसा ही भाइस आपको से में भी हो जाएगा को से क्या होगा बेस अपन आई पॉर्ट नियूज बेस अपन हाई पॉर्ट नियूज मतलब क्या हो जाएगा एबी एक मिटा बेस आइ शुद्ध नियूज आदेका मिटार मुटने आएव। तो यहां पर साइन एक ही वैल्यू हमेशा एक हमेशा वन से लेस होगी और इसी तरह से भाइ सब कॉस्ट ऐखी वैल्यू भी हमेशा वन से लेस होगी तेर्फिका-वाइख्यू ह्पॉ्ट या और या जाने यह वैल्यू सकता है और हई पॉट लियू सकते एक राइगल ट्रैंगल का greatest side होता है समझ में आ रहा है ये ठीक है तो साइन ए या को से हमेशा आपको ऐसा fraction देगा जिसमें denominator की value numerator से जाधा हो और ऐसा कोई भी fraction जिसमें denominator की value numerator से जाधा होती है उस fraction की value 1 से हमेशा less होगी it will always be lesser than 1 ठीक है ओके तो यहां पर आपका अगर बी सी भाइसाब एबी से less हुआ जैसे कर यह दोनों बराबर हो गए तो टैने की value क्या हो जाएगी और अगर बी सी एबी से जाधा हुआ तो टैने की value जिट दन और तीनों भी possibilities बहुत मतलब possible है all three are possible लेकिन hypotenuse being lesser than either of the two sides is not at all a possibility यह होई नहीं सकता right angle triangle में की hypotenuse किसी एक साइट से कम हो that is not at all possible यह क्या है clear है okay tan A is not always less than one hence the given statement is false यह state where the following are true or false justified your answer in sec A की value 12 by 5 है for some value of angle A क्या यह हो सकता है sec A क्या होता है क्या हो जाएगा one by sec A है कि नहीं one by sec A मतलब one by 12 by 5 तो यह क्या हो गया 5 by 12 चाहिए हो सकता है very much possible क्योंकि क्यों से होता क्या है base upon hypotenuse बाइसाब यह 12 है और यह 5 है very much possible तो yes it is possible ठेक है तो whether the following are true तो यह आपका भाइसाब हो जाएगा true यह possible है it is possible ठेक है अगर ऐसा होता sec A की value दियो यह 5 by 12 तो क्या यह possible होता देखो इसका मतलब cos A की value क्या हो जाती थी 1 by 5 by 12 तो मतलब क्या हो जाता था 12 by 5 मतलब आपका base और hypotenuse का जो ratio है वो 12 by 5 होता था ता which is not possible तो कि hypotenuse आपका 5 वो और बेस आपका 12 वो यह possible ही नहीं है ठेक है hypotenuse always as to be greater than either of the two sides डोनो साइट से hypotenuse की value हमेशा यह जादा होगी तो यह पॉसिबल ही नहीं एक है चैक है यहां पर यहाँ यह वाला possible है very much possible तो क्या हम बोल सकते है SEC A की value 1 से जादा हो सकती है येस हो सकती है ठेक है तो कि यहां पर आपका SEC A की value hypotenuse SEC A के नेवर भी लेस देन 1 इसका value सब्सक्राइब नहीं कर द कर दो कhando स्वैट को Сबी essay मेन कि दीए लाय वे में एक वे माहल दूर्फ द एक यापका करे का सब्सक्राइब इस यह यूचा गां यह ज्याट सेटमल स्ट पास obsol आ JOHN के ले तो टू क्या होगा था साइन ठेक यॐ आ को साइन जोंगे को सेकंट क्या होलता है को सेकंद का अभ्री बेशिन Premium Signature अ हो सेक एक या क्या होगा one voice-around असे और फावाभा साही नहीं हो टाहिए एक यॐ का सिक एक चीज या दखना भाई साब अगर समझ लो मैं यहां पर लिख रहा हूं कॉट ए और इसको समझ लो एक three लिखना है बतलब समझ लो थीन से कॉस ए को अगर मैंने three से multiply किया तो इसका मतलब कॉस त्री यह नहीं हो जाएगा जैसे समझो कॉस थर्टी है कॉस थर्टी आगे जलके आप पढ़ोगे कॉस थर्टी की value होती है कितनी अंडर रूट three by two ठीक है और कॉस 90 इसकी value कितनी होती है वाई साब zero ठीक है यह this is something that you are going to study अभी यहां पर समझो अगर मैंने यह cost 30 into three कर दिया cost 30 into 3 किया तो इसका मतलब क्या होगा 3 cost 30 होगा 3 cost 30 मतलब 3 into under root 3 by 2 तो यह हो जाएगा कितना 3 under root 3 by 2 लेकिन अगर मैं इस 3 को इससे multiply कर दूँ तो यह क्या हो जाएगा cost 90 इसका मतलब 0 मतलब यह दूनों answer अलग अलगा जाएंगे समझ में आ रहा है एक है इस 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 और इस रॉंग विकास 90 की वैली जिरो होती है तो कभी भी अगर किसी cost या sign को किसी number से multiply करना है एंगल को नहीं करना है उस पूरे value को करना है तो अगर मैंने आपे cost 30 लिया हुआ है भाईसा तो cost a into 3 agar to you cannot write this as cost 3 to get a rap as a karthina top key value 0 J again you can write yeah you can name you will have to write it as 3 cause it so that is 3 cause 30 that is 3 under root 3 by 2 are we clear on this one people I'm again we are 0 in a yoga so kya you say if I support a is a product of pot in a answer is no okay it is for tangent of a it is basically for tangent of a pot is separate from a and has no meaning again so it's come at love hence the given statement is false sign theta is equal to 4 by 3 for some angle theta kya you to amit you like so I've got by sabi hapa perpendicular upon hypotenuse hota hai for hypotenuse values ka matlab perpendicular which is not possible again sign theta after one one se zada ni ho sakta cost it up a one se zada ni ho sakta or your one se zada hai kya se vaisa 4 by 3 matlab kya ho ta hai 4 by 3 matlab ho ta 3 1 aisa na vaisa diga kya vaisa ok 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 in a right angle triangle sign theta can never be greater than 1 for yoga 4 by 3 so hence the given statement is is false are we clear on this one people okay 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 then prove the day is equal to be chilly this okay now I myself tell you what happened what happened quick quick so all gonna know this character is a notebook me to go riot bharya vaisa okay this is the one one is good झाल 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 मतलग ये वाला ट्रेंगल और ये वाला ट्रेंगल सिमिलर हो जाएंगे समझ मैं आरा भाइसाब ये देखो समझ लो ये भाइसाब आपका एक ट्रेंगल है ये आपका ए ए और इसका कुछ ये वाइसाब आराध्ट ये अचछ रखेंगल ये वाला ट्रेंगल इसका और आपका अखेंगल आखेंगल आगगए सार्थी और ये ये अ कि यहां पर कॉस है और कॉस भी बरावर तो कॉस हो गया आपका अगर यह बराबर है तो यह तो हो गया एम भाई बी पी इसको प्रूफ करना है तो अपने यह मान लिया कि भाई साथ एम भाई बी पी तो एम भाई साथ कितना हो गया सब्सक्राइब ने संक्राइब को एम आखे लिसकुल है और सीमिलरली एए इंड इस उक्वर्टो टू टे इंटू बी त्यू समय में भाई साब के इंटू बी क्यू ओके ओके ऑचे अभी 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 भाई अगर मुझे को MN का स्क्वार निकालना पड़े MN का स्क्वार कितना हो जाएगा बोलो A N का स्क्वार माइनस A M का स्क्वार पाइथा करे स्टेरम लगा रहे हैं भाई सब A N का स्क्वार कितना है के स्क्वार B Q का स्क्वार माइनस A M का स्क्वार तो यहां पर K square BQ का square minus BP का square तो यह हो गया कितना बोलो K square BQ का square BQ का square minus BP का square यह कितना देदेगा आपको PQ का square तो MN का square क्या हो गया K square MN का square तो taking square root of both sides अपन क्या लिख सकते हैं MN is equal to K into PQ तो भाइसाब इदर add कर दो MN by PQ is equal to K अभी तोंको angle की भी ज़रूत नहीं है तो इसके यहाँ पर भाइसाब is equal to MN by PQ तो SSS से यह दोनों triangles क्या हो जाएंगे similar हो जाएंगे और अगर similar हो गए तो यह दोनों angles सापके बरावर हो जाएंगे तो यहाँ पर हमने मान लिया इसको के है तो AM is equal to K into BP AN is equal to K into BQ तो अपन यहाँ पर क्या करेंगे AN का square ठीक है K BQ का square तो यह हो गया आपका B का P का square तो यह हो गया आपका ठीक है नाव MN square by PQ square यह हो गया ठीक है तो आपका cancel तो MN तो इसका मतलब MN by PQ कितना हो गया K ठीक है तो ट्राइंगे तो ट्राइंगे तो हम लेते हैं तो हमने अल्रेदी प्रूव कर दिया कि तीनो साइट क्या है proportionate है तो ट्राइंगे एंगे तो ट्राइंगे एंगे तो ट्राइंगे तो ट्राइंगे बीपी क्यों एक विच मीन्स दाट आपका भाईसाब ए और बीदी आपका क्या हो जाएगा corresponding angles of similar triangles corresponding angles of similar triangles से दुनों बराबर हो जाएंगे ओके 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 चलिए भाईसाब इसो करना है फटाक से जल्दी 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 कोई कोई झालिए जल्दी झालिए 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 झाल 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 इफटावाट ऐसे सेम इसी तरह से प्रूव करना है आपको ठीक है आपने वैसे आप एक ट्राइंगल ले लिया यह हो गया लेट से ए बी सी और यह वाला ट्राइंगल है लेट से पी, क्यू, आर ठीक है बी की बात कर रहे हैं हम तो यह हो जाएगा आपका पर्पेंडिकुलर यह हो जाएगा आपका हाइपट न्यूज क्यों की बात कर रहे हैं पर्पेंडिकुलर बेस और यह हो जाएगा आपका हाईपोर्ट न्यूज ठेक है ओके तो इन ट्राइंगल कौन सा बाइसा आप ए बी सी इन ट्राइंगल ए बी सी साइन आफ बी यह कितना हो जाएगा बोलो पर्पेंडिकुलर अपॉन हाईपोर्ट न्यूज पर्पेंडिकुलर की वैली हो गई ए सी अपॉन ए बी ठेक है और साइ इन ट्राइंगल कौन सा बाइसा आप इन ट्राइंगल पी क्यू आर साइन आफ क्यू इसकी वैली क्या हो जाएगी पर्पेंडिकुलर अपॉन हाईप equal to sign Q यह आपका दिया हुआ है भाई साब गिवन है तो हम यहाँ पर क्या बोल सकते हैं therefore AC by AB will be equal to PR by PQ so therefore AC by AB is equal to PR by PQ let's say हमने मान लिया this is equal to K के हमने लेट से माल लिया यहाँ पर लेट से तो अपन यहाँ पर क्या बोल सकते हैं therefore AC is equal to K times of AB है कि नहीं ओके चलिए इसको अपन इसको अपन रियरेंज करते हैं अगर हमने रियरेंज कर लिया इसको चलिए पहले इसको अपन मिटा देते हैं वाई साब हुआ ठीक है तो इसको अपन क्या लिख सकते हैं देखो इसको अगर हमने इस तरफ लिया तो this can be written as AC by PR is equal to AB by PQ और let's say यह है K ठीक है हमने मान लिया कि भाई साब यह K के बराबर है so therefore AC की value क्या हो गई बोलो K times of PR ठीक है और आपका भाई साब यहाँ पे AB की value क्या हो गई therefore AB की value क्या हो गई K times of PQ ठीक है लिया ने भाई साब then nope अगर हम यहाँ पर AZ तो अगर हम यहाँ पर AC का और AB का तो हम यहाँ पर क्या लिखा सकते है भाई साब BC का square क्या हो जाएगा अपलाइग यहाँ पर क्या कर रहे Pythagoras theorem! To involves through triangular ABC applying Pythagoras theorem to triangle ABCrad लिख सकते हैं भाई साहब यहां पर हो गया आपका बी सी का स्क्वेर विल बी इकवल टू एबी स्क्वेर बी इकषट द्रू स्क्वेर भी सी का स्वेर मैं स्कोयर इस और टू यहां पे स्कोयर कितना हो जाएगा ए टाओक tr को यह हो गया आपका बीन ब्ली का स्क्वाइर ए बीस्टा स्क्वार प्र कब आपका आर का स्क्वेर तो यह हो गया भाइस अब आपका के स्क्वेर पी क्यू स्क्वेर माइनस के स्क्वेर पी आर स्क्वेर बी सी का स्क्वेर हो गया तो यहां पर बी सी का स्क्वेर इस वार टू के स्क्वेर पी क्यू का स्क्वेर माइनस पी आर का स्क्वेर अभी इस वाले राइ ठेक है, BC का square by QR का square is equal to K, K का square, I'm so sorry, यहाँ पे K का square है, तो taking square root of both sides, taking square root of both sides, यहाँ पे क्या हो जाएगा भाई सहर, BC by QR is equal to K, बीची by QR is equal to K, ठेक है, ले रहे, अभी BC by QR is equal to K हो गया और इत्ता ता अपन प्रूफ करी चुके थे तो अपन यहां पर क्या बोल सकते हैं, therefore in triangles, triangles कौन सा बाइसा, a, b, c and p, q, r, ठीक है, a, c by p, r is equal to a, b by p, q is equal to b, c by q, r, that is all equal to k, समझ में आ रहा है बाइसा, therefore हम यहां पर क्या बोल सकते हैं, therefore triangle a, b, c is similar to triangle p, q, r, triangle a, b, c is similar to triangle p, q, r, reason यहां पर क्या हो जाएगा, बोलो, s, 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 side, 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 अगर ऐसा होता है, तो आपका क्या हो जाएगा, angle b, angle b is equal to angle q, angle b और angle q बराबर हो जाएगा, क्यों, corresponding angles of similar triangles, ठीक है, so hence, आप रूवदा हो गया, आपका, तेरे, are we clear of this process, प्रॉसेस प्रीपलम, नहीं समझा, ओके, तो देखो, यहां पर आपको क्या है, angle b and q are acute angles, acute angles का ही सिल्सिला रहेगा, आप इस पे ज्यादा ध्यान मत दीजे, ठीक है, acute angles मतलब दोनों में से कोई 90 नहीं है, ठीक है, और यहां पर यह बोलना ज़रूरी क्यों है, क्योंकि अगर 90 होजाता है, ठीक है तो दोनों में से कोई 90 नहीं है, मतलब कोई तीसरा angle ही आपका 90 डिगरी होगा, ठीक है, such that sin b is equal to sin q, अभी sin b की value sin q के बराबर है, तो यहां पर यह नहीं बोला जाला है कि दोनों भी एक ही triangle के पाथ है, तो obviously you will assume that both angles are parts of some other triangle, ठीक है, तो आपने बोला भाइसाद चलो, a, b, c एक triangle हो गया, और p qr, एक triangle हो गया, तो obviously बात है कि जब हम b की वैत कर रहे है, b a का acute angle हो गया, और q b a का acute angle हो गया, जब हम यहां पे b की बात कर रहे है, तो b का opposite क्या होगा, perpendicular, yoga base और yoga hypotenuse, q का opposite क्या होगा, perpendicular, yoga base और yoga hypotenuse, जिस भी triangle को आप consider करते है, उसका opposite side perpendicular होता है, ठीक है या है ना दूसक्ट रेडी है आप लोगों के साथ बाइशाओ किंडर गार्डन डेंगर और प्रोसेसिफ रिपिंग लाइड लेंड पता नहीं क्या क्या इस अरक आप समझेंगे ओ क्या होता है जीरो क्या होता है विद्सकार्ण करेंगरन परवरिष्थ कि आप नर्सरी में लो या वन में अड्मिशन लो जब भी आपने पैंसिल पकड़ा तो आप से यह उमीद की जाएगी कि आप ए लिख लेंगे नहीं लिख पाएंगे तो दो थपड़ भाई साब कांटेंगे थार दू ऐसे ही यह इस इस दर प्यार में पले वड़े हैं वैसा चेहरे तो देखो भाई साब क्या हो जाएगी पर्पेंडिकुलर भाई हाई पॉट्नूस अज कल मैं अगर किसी पेरेंट को मेसेज करू ना कि आपका बच्चा पड़ मी रहा है या आपका बच्चा रेगुलर नहीं है या आपके बच्चा कोई इंट्रेस में नहीं देख रहा हूं तो मुझे रिप्लाई आता है ओके मैं बात करूँगा हमारे जमाने बात नहीं होटी कि वैसा सिधा लात बात का कोई सवाल ही नहीं है ना भाई साथ मैं हिंदी में एक बार फेल हो गया और मेरे पापा को कॉल किया प्रिंसिपल ने कि देखे हम इसको पिलिम्स में हमारा बहुत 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 स्ट्रॉंग था मतलब स्कूल सब माक्स अच्छा है लेकिन हमारे बहुत स्ट्रिक्ट का मतलब बौर्ट का जो पैटन वो बहुत तो जैसे अभी आप किसी सब्जेक्ट में पेल होते हैं ताप आई टी नहीं आपा प्रिंसिपल ने सारे जितने भी लोग पेल हुए ज जुगी मेरे पापा को फिल गया भाई साइब स्कूल से मारते हुए आए हैं गर तक मारे ही इतना धोया है भाई साब यह हमारे जमाने की ऐसी परवरिश हो रहा है ना एक तो भाइस-हाव सरकार आपके पीछे पड़ी हो возь है आपको पास कराना ही है कि हमारे सरकार क्या पूरा हमारी पीछे पड़ा गया है हर बार में जब भी नेक्स क्लास में जाता था बीस रिपीटर में को मिलते थे इस रिपीटर होंगे होंगे जिसमें से 10 अगले साल क्योंकि स्कूल दो साल के बाद नहीं लगता था अब इसको तो टीचर जबर्दस्ति का पेल करा दे जबर्दस्ति अरे तुमने यह लाइन ठीक से ड्रो नहीं किया और यह आप क्या भाई साब वह विराजो वाई साब किसमें पास नहीं होना किसमें पास होना बता तो दे बीस मार्च तो ऐसी दूंप हम दे रहे हैं जर्नल जर्नल लिख रहे हैं चुम्मा बीच मार्च से ऐसे ही आ जाएंगे असी मार्च के लिए उसमें भाई साब और यह पसीने चूट रहे हैं लोगों की का ही पढ़ लोगे भाई साब कितने दूर तक जाओगे है यही सिस्टम है सरकार भी ठक चुकी है ना भाई साब सरकार इ यही सब होता था जब आप लड़कियों के बीच में रहते ना तो प्रद से शरीफ आप बन जाते हैं लेकिन हमारे अंदर कोई शराफात नहीं थी आज भी नहीं है वैसे ही मैनुफैक्ट्रिंग हुई है हमारी आज भी वह कॉलेज जो है बॉइस का नाम ही है बॉइस कॉल यह वूदिन डॉस्टर उठागे ऐसे सरने मारा धार से मैं देख रहा हूं उसके गल गल ऐसे खून निकल रहा है भाई साब कुछ नहीं कोई दिक्कत नहीं है भाई साब लेकर गया उसको ऑफिस में ऑफिस वाला बोला रही है तो ठीक है भाई सब प्योन प्योन जो है वह अब सरकार क्या करें सरकार बोलिए कि लिट्रेसी डेट हमारा इतना डाउन है इसको उपर कहां टंग लेकर जाएं अगर हमने बीस बच्चों को एक क्लास में फेल करा दिया अगले साल भाई साब मरमर के सिर्फ पांची बच्चे उसमें से पास होंगे 15 फिर से फेल होंगे मतलब यह 15 तो इनका एडुकेशन थो बंद वो गया इनके पापके पास पैसा हो या ना हो इनके पास सामर्थ कलज जाने का हो या ना हो लेकिन यह तो आउट हो गैं सिस्टम से मतलब हमारा लिट्रसी रेट और रप होगा तो यह आपको ऐसे ले- ले-े-ले-ले करके पास क क्लाइंस हैं जो हमारे फॉरिन कंट्रीज हैं जो हमको बिजनेस देते हैं जब इंडिया का लिटरसी रेट यह देखें के वाई सब पहले भग जाएंगे वह यह क्या अभी वासिर के वीच में कहा हम अपना बिजनेस देगे सिधी बात है वाई सब वाई बेदलन में वाई आपका पतनियम के सथ तक जाएंगे लेकिन यह वाई इसका अविलुशन रॉतन ही बंद रता आ रहा है उ यह झाट्रीड माई जेटिक दॉर्ट और इसका खामियाजा हम सबको भुगतना है आप देखिए ना आज की तारिक में आपका इटेंशन लेवल आज है ही नहीं मैं बोल रहा हूं अच्छे से अच्छे स्टुडेंट का जागा से जादा इटेंशन लेवल पैतालिस मेंट करे सकता है बहुत-बहुत मेहनत किया तो एक दम ठान के बैट लिया कि दिमाग में और कुछ भूसना ही नहीं नहीं तो 45 मिन में दम तोड़ देगा भाईसा कोई भी क्योंकि आपका इटेंशन लेवल डिवाइड़ है भाईसा इसमें चला गया पूरा इटेंशन और इसका रिस्पॉंसिबिटी सिप आप पे नहीं है हम पे भी है पूरे सिस्टम पे है आपका इटेंशन लेवल वैसे तो हो रहा है आप दिन में बचा पचास देख लिया तो आप आपका इटेंशन लेवल भाईसाब कितने नानो सेकंड्स ने पहुंच गया आपको मालू में नहीं है आप इस रीज यूंद एंड फैमस हैं क्योंकि हमारे पास भाईस आप टाइम नहीं यह पुरे पिक्चर देखने का टक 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 ट इस फेमस औरी भाईसाब इतने मिलियन व्यूज रील्स में मिल रहे हैं शॉट वीडियो दिखा बनाओ हट पर चलेगा वाई सब कुछ भी उसमें डाल दो क्योंकि हमारा अटेंशन लेवल भाई सब गिर रहा है वी के नौट फोकस फॉर मोर देन अ मिनिट इनीटिंग हावेवर एंटर्टेनिंग इस कोई एंटर्टेंट्मिन की चीज़ में भी आप आप एक मिर से जाता नहीं फोकस कर पा रहें और हाई तो दूर की बात है आपका इटेंशन लेवल गिरेगा ही गिरेगा इस इस गोई टू है यह एक नॉर्मल प्रोसेस है और इस प्रोसेस में जिम्मेदारी सिफाब की नह बी और आपका हो गया बाई साब क्यों तो इन ट्राइंगल एबी सी और ट्राइंगल पी कि आप जानके जापान में क्या सिस्टम चलता है जापान और चाइना पीपल आर वहां पर भाई साब एक पैसे का नैच्रल डिसोर्स नहीं है उल्टा भाई साब वह अर्थ्वेक प प्राइमरी सेकंडरी और टर्शरी ऑक्यपेशन होता है और आपने पढ़ा रहेगा कि जिस देश में जितना ज्यादा टर्शरी ऑक्यपेशन प्रचलिट होगा उतना ज्यादा उस देश का विकास होगा एक एक वर्ल्ड वार में पूरा तहस नहस हो जाने के बाद पहली बार नुकलियर टैक होने के बाद भी आज जापान एक डेवलप नेशन इसलिए है क्योंकि उन्होंने अपने एडुकेशन के सिस्टम को बहुत अच्छे से पख़गा हुआ है और बहुत पहले से मेहनत की आपको कभी बोड में जोल नदर आएगा क्या कभी नहीं कर रहे हैं लेकिन यही 90 क्रॉस करने वाले लोगों का कॉम्पिटिशन में पसीने छूट जाते हैं नहीं कर पाएंगे क्योंकि वहां पर ना तो जर्नल का बनिफिट मिलेगा वहां पर ना तो भाई साब आपको यह नो वैसे लीनियंट मार्किंग का बेनिफिट मिलेगा और वहां पर ऐसा कोई भी बेनिफिट नहीं वहां पे clear filter है आप हैं या आप नहीं है simple आप में वह बात है या नहीं है एक दम clear cut filter हो जितने भी competition level में आप clearly filter हो गए तो इसी लिए मैं कभी-कभी बोलता हूँ और शायद शायद इस बात का दूसरा नजरियां ना ले लेकिन मैं यह बोलता हूँ कि board में score करना और competition level में score वोड करना दोनों में जमीना समान का फरक हैientes र आप देखेंगे कि किसी बीचे ने बुर्ड में अच्छा नहीं किया है टान मेरे मेरे टाइम प मतिंस चोड़ा ता इस आपका इंड यह मेरे सीघ्स मेरे बीज़ट से सब्लस इसरोर मेरे साथ हुआ था मैं मेरे साथ हिंदी टीचर का पंगा था उन्होंने मेरे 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 कहने का मतलब यह है कि आप अगर समझो एक सिंपल सा प्रेमियम इंजिनिन कॉलेज है इंजिनिंग का मार्केट आज की तारिक में बहुत साचुरेटेट है इंडिया इस लाजेस्ट मैनुफटर इंजिनियर्स हर गली कुछे में आपको इच्छा इंजिनिंग कॉलेज मिल जाएगा बुद्दा यह है कि आपको एक अच्छा मिल जाता है 90% हैं अबब हर साल में मैंने तो स्टेट बोड को जोड़ा भी नहीं है तो आप समझ ही अगर मैं जितने भी स्टेट बोड्स हैं महराष्ट्रा गुजरात वगरा सब को जोड़ू तो कम से कम मैं बोल सकता हूं कि 20 लाग बच्चों का अबब 90% रहेगा 10 की बा अगर मैं ऐसा मानूं कि जिनको 90% अबब मिला है सिर्फ वही एक्जाम दे रहे हैं तो भी वाई साब उनका नहीं हो पाएगा ऐसा टाफ एक्जामिशन है आप किस चीज के लिए तयार हो रहे हैं उसको समझेए अगर अगर करियर बनाना चाहते हैं आप अगर करियर बनाना चीजे हो जाती हुआ पर बोर्ड का कुछ मतलब नहीं है अब आपने देखो आई टी में 75% बोग्स के मार्ट रग दी है क्योंकि वो मजबूर हो रहे हैं इतने ज्यादा लोग क्वालिफाई हो रहे तो इनको डिस्क्वालिफाई कैसे करे इन्होंने भाई साब से में लेकिन एक आईटी का पेपर उठाएंगे और 12 के बोर्ड का पेपर उठाएंगे जमीन आस्मान का फर्ग है लेकिन इन्होंने भाई साब रग दिया कि 75% अगर आपके बोर्ड में नहीं आए आप आईटी में क्वालिफाई भी करते हैं तो भी आप डिस्क्वालिफ कहां से इतनी बड़ी आबादी को परजस्ट करें कैसे किस को करें नहीं आप्षिन इसमें अगर आपको अपना रस्ता बनाना है तो बहुत समझदारी से काम करना पड़ाएं इस चीजों को समझे चीजों को क्योंकि मार के पकड़के यह सब चीजे हमारे टाइम पे हुई ह कुछ कुछ चीजों पर सक्सेस हुआ है किनी-किनी पर सक्सेस नहीं हुआ है यह तो fundamental लेकिन समझदारी अगर सक्सेस आना है तो समझदारी से आ सकती है इस उसका कीजों का वाइसा तोड़ा सा मुल्यांकन कीजे आप किस रस्ते जा रहे चली बोड का तो पसला आप ले देकर पास हो ही जाएंगे उसके बाद क्या हाओ अरी गोई टो शेप आप यॉर लाइफ इस वेरी इंपॉर्टन थिंक अबाओ एक पोएम था ना आपका कल में पढ़ा रहा था शाहिद पच्छों को वह दरोग नॉट टेकिन जैद नाइंत में था आपको लेना है और आपका डिशिशन बेज़्ट है आपका कितना कनेक्ट है पढ़ाई के साथ और वो कनेक्ट हो नहीं पा रहा है कि आपका सिस्टम आपके साथ बहुत लिनियंट हो चुका है तोड़ा सागर और ज्यादा प्रेशर बिल्ट अब करें अभी पहले आप देखिए आपके सीवीए सी में पूरे साल में छे अग्जाम सोते थे लिए बैस सब्सक्राइब याद है वो दिन याद है क्या था पीए वण पीए टूपता नहीं क्या क्या अभी चार हो गए वह भी आफ़त हो गया है यह भी हो जाए खतंव बोड़ी उडा दो वाइस अन्य पी त प्रसंटेश में लाने की लिए क्या करें उके चलिए वाइसाद तो यहां पे आपने दो ट्राइंगेट ले लिए हैं बी और क्यू की ओं गया यह दोरू एपिए हो गया टेके इन ट्रांगिल पी ट्यू आप साइन चू की वैलु क्या हो जाएगी पर्पेंडिकूलर अपन है पॉर्प्र्ट मुश्ट इस पीर भाइपी चू ट्रेरे ओके साइन बी इस इक्राइब तो एपन यहां पर क्या बोल सकते एसी बाइब इस एक्वाल स्क्राइब का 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 स्क्र C by P R will be equal to AB by P Q, इसको अपनने मान लिया भाइसाफ k, लेट से के तो आपका भाइसाफ BC की वैलू, स्री, आपका यहाँ पे AC की वैलू क्या हो जाएगी, AC will be equal to K into P R, और AB की वैलू क्या हो जाएगी, K into P Q, समझ में आ रहा है, ठीकर, ओके, अभी इस ट्राइंगल में आते हैं बीक हो जाएगा इसको एधर लिया तो एभी दालो के और को यहां पर क्या बचएगा पूर यहां पर पिक्यू स्क्वार निकाल कि यहां पर स्वार को मैने स्सक्राइब इस ट्राइंगल में आओ देखो यहां पे PQ का स्क्वेर क्या है P R स्क्वेर प्लस Q R स्क्वेर है तो PQ का स्क्वेर माइनस P R का स्क्वेर यह कितना हो जाएगा Q R का स्क्वेर ठेक है अगर हम स्क्वेर रूट लेते हैं दोनों तरफ तो BC by QR क्या हो गया के अभी तक आपने क्या प्रूव कर लिया AC by PR is equal to AB by PQ इसकी वैलु के है और अगर इसकी वैलु के हो जाती है तो अपन यह क्या बोल सकते हैं भाई साब therefore AC by PR AB by PQ is equal to BC by QR all of them are equal to K so in triangles ABC and PQR since three sides are proportionate to each other we can say that triangle ABC is similar to triangle PQR by SSS ठीक है और अगर ऐसा होता है तो अपन क्या बोल सकते है therefore angle B will be equal to angle Q angle B और angle Q भाई साब आपका बराबर हो जाएगा क्यों क्योंकि corresponding angles of similar triangles के साब से ठीक है तो आपका angle B और angle Q यहीं आपको प्रूव करना था और equal to each other clear है और भी clear बहुत बढ़िया भाई साब ठीक है तो अपने मान लिया B and Q और acute तो sign B is equal to sign Q योगा sign B योगा sign Q ठीक है तो AC by AB is equal to PR तो AC by AB इसको अपने replace किया ठीक है तो AC by PR is equal to इसको अपने अगर K मान लिया ठीक है AC is equal to cake और यह हो गया AB तो आपका वाईसाब AB का square हो गया यह ठीक है तो BC का square हो गया यह K square तो PQ का square हो गया आपका PQ square plus QR square तो BC का square by QR का square अगर हम इसको डिवाइड करते हैं तो के की value आ गई तो BC by QR हो गया आपका के अगर आप इसको देखेंगे तो की आर क्यू देके ACB similar to PR को तो आपका B और Q यह कॉन अल्डू मलिक है भाई साव यहां पे क्ये जा रहे है चली बासा आप इसको करना है फट्टा फट्ट कुए जल्दी फट्टा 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 फट्ट अवर्ट फट्ट आपड आपड आउगल A and angle B are acute angles आपका तरीके से प्रूब होगा वाई साथ कोई दिक्कत नहीं है प्रूब होगा वाई से प्रूब होगा वाई साथ कोई दिक्कत नहीं है प्रूब होगा वाई से प्रूब होगा वाई साथ कोई दिक्कत नहीं है प्रूब होगा वाई से प्रूब होगा वाई साथ कोई दिक्कत नहीं है प्रूब होगा वाई से प्रूब ही ऐट्यकत नही है डूब होगा वाई से प्रूब होगा वाई से प्रूब llama दन दन एंब अरक्यूट आंगल्स यह लेट से ए ओगया यह यह इसको कुछ और लेना पड़ेगा स्वाम क्या लिया जाए आप एक्स वाइच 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 चलिए वैसे यह ओगया आपका लेट से बी यह गया पी और यह गया क्यू समझ में आ रहा है तक भी सब्सक्राइब और आपका यहांपन क्या बोल सकते हैं और तैन एक वैलैउ बादि ऑ ineं ट्रांगल ये एक्स वाइच वाइच वाई एक सप अने की वैलीवरी थे मैक पर पेंडिकुलर अपॉन बेसा पर्पेंडिकुलर आपका कितना हो गया एक्स वाई अपॉन बेस्ट एडिस एवाई टिके भाई सब टैने की वैली यह हो गई क्लियर हम बच्छा बाड़ी ओके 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 इसलिलर यहां पर अपर बोल सकते हैं इन ट्राइंगल कौन सा वाई सब बीटी पी अपी चू दी की वैलु कितनी हो गई तो आपको यहां पर दिया हुआ थान ईए और टैन भी बराबर ए तो टान एई is equal to tan b, तो अपन क्या बोल सकते हैं, therefore, xy by ay is equal to pq by bq, ठीक है, जिसको अपन क्या लिख सकते हैं, xy by bq is equal to ay by bq, ऐसा लिख सकते हैं, k, let's say, यह हो गया आपका, let's say, ठीक है, तो xy is equal to kpq, ठीक है, ay is equal to kbq, ठीक है, xy की वैलू कितनी हो गई, भाइसाब kpq और ay की वैलू कितनी हो गई, kbq, अभी in triangle, in triangle, कौन सा भाइसाब, axy, ठीक है, ax का square, कितना होता है, भाइसाब, आपका, xy का square, plus ay का square, अगर, भाइसाब, xy का पन isolate करते हैं, नहीं, Ax का square, xy नहीं, आपका, ax का square कितना हो जागा, भाइसाब, इसको xy की ज के पर आपन क्या लिख सकते हैं, ks q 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 आप A square B P का square A x square तो taking square roots taking square roots taking square roots A x की value क्या हो जाएगी K into BP हो जाएगी A x by BP की value कितनी हो गई भाई साब K है कि नहीं तो अभी मैं अगर इसको देखता हूँ यहाँ पर क्या था हाँ पाई साब K X X Y by कितर गया भाई साब के यहाँ एके सवें पर यह हो गया अपका वन अर यहाँ गया लगगे से टू तो तो फ्रम न च तो फ्रम न फ्रम फ्रम्न टू न तो फ्रम एडर्वी कहा अ एसवाइड पीट तो एक्वल to a y by b q is equal to a x by a x by b p ठीक है अगर ऐसा है a x y by p q x y by p q is equal to a y by b q is equal to a x by b p तो इसका मतलब हम बोल सकते हैं therefore triangle कौन सा a x y is similar to triangle b p q sequence बराबर होना चाहिए ठीक है अपर यहापर रीजन क्या हो जाएगा भाई साब s s s और अगर ऐसा है तो बाई साब अंगल a और अंगल b क्या हो जाएगे अंगल a will be equal to angle b hensha proved हाब ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है अब बाई साब हैं साब हो गया यह ओके ओके सो यह आपर दो triangles लिया हुआ तान a is equal to can be can a key value हो गई perpendicular by base tan b की value हो गई, so this will be PQ, अगर हमने इसको replace किया, भाइसा PQ को इधर लिया, AM को इधर लिया, तो AM by BP, ठीक है, so AM by BP, अगर हमने भाइसाब, तो यहाँ पर in triangles, क्योंकि यह बराबर हो गए, तो हम यहाँ पर बोल सकते हैं, भाइसाब, A is equal to angle B, ठीक है, okay, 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 relation between trigonometric ratios, तो आपका sin theta क्या होता है, 1 upon, one upon, one upon, one upon, one upon, one upon, one upon, amit, sign का उल्टा क्या होता है, sign का reciprocal क्या होता है, cosec, तो cosec, भाइसा, तो इसका मतब साइन किसका उल्टा होगा, one by cosec theta, one by cosec theta, अगर मैं यहाँ पर cost theta लिकू तो क्या होगा, one by, sec theta, यहाँ पर अगर मैं tan theta लिकू तो यह क्या हो जाएगा, one by cot theta, ठीक है, तो साइन theta, cosec theta is equal to one by sin theta, ठीक है, और क्या लिक सकते है, भाइसाब साइन theta and to cosec theta is equal to one, लिक सकने, भाई इन दोनो को मल्टिप्लाई करो तो, से बाज़ा होगा, one by cot theta, okay, cost theta is equal to one by sec theta, से थीदा, cac theta is equal to cost theta, हम यहाँ पर क्या लिक सकते है, cost theta and to sec theta is equal to one, tan theta ही यह ता है भाग का वन by cot theta cot theta, cot theta one by tan theta, ten theta and to cot theta is equal to one, tan theta is equal to sine theta by cot theta, cost theta and cot theta, क्या हो जाएगा, cost theta by साइन थीटा और तिदा किसका उल्टा है तैन थीदा का उल्टा है तो यहां पर भैसाब आपका हो जाएगा पॉस्ट इडा भाई साइन थीटा ओके यह बहुत इंपोर्टन है भैसाब लिग लीजे इसको रेशो इसको एक कोई अगर आप याद रखेंगे तो बाकी सब हो ज बिख की वैलियो होगी 1 सिक्ष्टेगि वैलियों गी अंडर रूट त्री बाई टू और नाइटी की वैलियों यह एक को याद करली जे बाकी सब्साब आपने आप हो फॉर्टइफाइगा इसका वोग्या वाइसा किता इसका वोग्या अंडरूप 3 by 2 यह वोग्या अपका अंडरूप 3 by 2 1 by under root 2 1 by under root 2 आप और 0 बिल्कुल उल्टा अब इसका बेरा निकालना है आपको कैसे निकालेंगे आपने आप ने देखा कि यहां पर जिरो है बाइसा तो बन अपॉन जिरो इसका बलकुल उल्टा इधर आएगा तो यह ओगा आपका जब भी आपका बैसाब डिनॉमेटर में 0 आ जाता है तो इसकी वाल्यू आप डिटर्मिन नहीं कर सकते हैं तो यह हो गया बैसाब आपका कितना इसका यहाँ जयागा अंडरूट 3 यहाँ जाएगा 1 यहाँ जाएगा वन भाई अंडरूट 3 यह आपका 1byं under root 2 है, तो यह क्या हुजाएगा? 1 upon 0 मतलब indeterminate हो जाएगा कोसेग θटा पर आते हैं, यहाँ पर 0 है, 0 मतलब 0 upon 1 1 upon 0 क्या हो जाएगा? जैसे देखो आपने, cost की जो values हैं, वो sign की ulti थी, वैसे कोसेग की जो values हैं, वो कोक mówis turkey में यह इनफिनिती हैं यह वास आप अब थाय में सेच्छे टूच्छल हों भाई आप to यह वह आ पका राई सब अनधर और तू यह वास आप अनधर कौक बाल स्टू लेगा अनौन पर फी तू यह अन्धर रूप जूप है और यह एख वाल जांँ के वाल्यज। को यात करने तो ही काफी है। साइन के वैल्यो को याद करने तो ही काफी है। आप पूरा टेबल भाई साब एक सेकंड में बना सकते हैं यह कोई दिक्कत नहीं है तो यहां पर आपका साइन थिटा में जीरो की जो वैल्यू है अपका साइन थिटा पॉबट तो यहां पर गया एंटर रूप टीट आपां यहां रहेंगे साथ एक तैन में क्या हो जाएगा था contributor is equal to sign जे रहे, cot theta भाई साब क्या हो जाएगा, इसका reciprocal, 0 by 1 का reciprocal क्या होगा, 1 by 0 which is infinity, 1 by under root 3 का reciprocal क्या होगा, under root 3 by 1 which is under root 3, तो ऐसे भाई साब सारे table को आप दिनाई कर सकते हैं, एक सिर्फ इसकी value अगर आपको मालूग में, किसी एक की value से आप पूरे values को determine कर सकते हैं, तो यहां पर द कर दो, ऐसे गर याद रखना है आपको, 0, 1, 2, 3, 4, upon, सब में 4 और सब का root निकाल दो, तो 0 by 4, under root, 1 by 4, under root, 2 by 4, under root, 3 by 4, under root, 4 by 4, under root, यह एक निमोनिक है, मतलब, याद करने का तरीका है, तो यहां पर कितना आगया, तो 0 by 4, मतलब, यह तो 0 याएगा, 1 by 4, 1 का under root हो का 1, और 4 का under root हो का 2, तो 1 by 2, यह हो कि आपका, 1 by under root 2, एक मितलब, तो यह होगे, आपका 1 by under root 2, यह होगे, आपका under root 3 by 2, और यह होगे, वन, कॉस्ट इटा भाई साब इसका, उल्टा होगा, जो 1 है, वहाँ पर, तो इधर भी 1 by 2, अभी इसका, हाफ इधर, इधर आ जाएगा, यहाफ इधर आजाएगा, इसका 0 उधर आजाएगा, यह वाल sine by cos, यह tan theta क्या होता है, भाई साब, आपका sine theta upon cos theta होता है, तो 0 upon 1 कितना आ जाएगा, 0, एकि नहीं, 0 upon 1 की value, 0, 1 by 2 upon under root 3 by 2, 2 or 2 cancel, 1 by under root 3 आ जाएगा, भाई साब, टेके, ओके, 1 by under root 2 upon 1 by under root 2, यह कितना आ जाएगा, आपका 1, तो tan 45 की value, जहाँ दीजे, tan 45 की value आ गई, 1, चि to cancel, तो कितना आ जाएगा, under root 3, ठीक है, this will be under root 3, यह रम, 1 by 0, यह क्या हो जाएगा, भाई साब, आपका infinity, ठीक है, ओके, cot theta की value क्या हो जाएगा, भाई साब, this is basically the value of cot theta, not determinate, यह हम इसको infinity भी बिलते हैं, ठीक है, indeterminate बोलेंगे आप, indeterminate, इसकी value determine नहीं कर सकते है, ठीक है, ओके, जैसे ही आपका denominator में 0 आता है, तो वो non-determinate हो जाएगा, ठीक है, ओके, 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 सेक, theta की value 2 by under root 3, under root 2, clear, are we clear on this one people, this would be the table, आपको इस पूरे टेबल को भाई साब नहीं याद करना है, आपको सिर्फ भाई साब इसका sign का याद करना है, और sign का याद करने का एक simple सा तरीका यह है, बाकी सब आप अराम से भाई साब एक मिट लगे आपको device करने में, तो आप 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 से किसने पूछ दिया, sign 45 की वैलू आपको भाई साब करते लिए, आपको भाई साब कुछ नहीं करना, sign 45 का वैलू आपको याद है, कितना है, 1 by under root 2, आपको दिखेगा कि आपने यह टेपल लिख लिया, तो आप आप से क्या होता है, 10, theta हमको मालूम है क्या होता है, भाई साब, 10, theta is equal to sign theta upon cost theta, तो आपका 10, 45 का वैलू क्या हो जाएगा, sign 45 upon cost 45, sign 45 की वैलू 1 by under root 2, cost 45 की वैलू 1 by under root 2, तो यह हो गया आपका 1, तो 10, 45 की वैलू हो गई 1, बस कतम, तो आपको याद करनी की जरूरूती नहीं है, आपको सिर्फ भाई साब एक टेबल यादखना है, sign 30 की, sign 30 की 1, 2, 3, 4, 5, यह पाँच वैलू जाद रखने है, और याद दखने का एक सिंपल तरीका है, भाई साब, 0 by 4, 1 by 4, और अंडरूट में, 2 by 4, 3 by 4, और 4 by 4, इसको आप अंडरूट में कर लेंगे, तो वह वाल्यूज भी आपकी आजाएगे, ठीक है, are we clear on this one, okay, thank you so much for your valuable time today,